Hello everyone, welcome to electrical department. आप लोगों को पता होगा IREL diploma trainee का जो एग्ज़ाम हुआ था लास्ट संडे को, उसकी ऑफिशियल आंसर की आ चुकी है। नाउ आपको ऑफिशियल आंसर की कैसे डाउनलोड करना है, कहां पर आपको जाके ऑफिशियल आंसर की देखने को मिलेगा, साथ ही इसका रिजल्ट डेट भी आउट हो चुका है कि इसका रिजल्ट कब जारी होगा। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आंसर की देखने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्ट IREL की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आंसर की देख सकते हैं। देखिए, जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसका एग्ज़ाम हुआ था, रिटन टेस्ट एग्जाम हुआ था 10 दिसंबर को, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और भी ब्रांच के लिए जो वैकेंसी आई थी डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वालों के लिए, सबका आंसर की यहाँ पर ऑफिशियल आंसर की जारी किया जा चुका है। देखिए यहाँ पर इस प्रकार का आपको लिंक दिख रहा होगा, click here to view model answer key, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें देखिए दिया गया है IREL 2023 examination model answer key for written test held on tenth December, यानी कि 10 दिसंबर को जो इसका रिटन टेस्ट हुआ था उसका आंसर की। तो यहाँ पर आप अपना रोल नंबर डालकर और किस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया था और डेट ऑफ बर्थ डालकर और सबमिट पर क्लिक करके अपना आंसर की देख सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं आंसर की के बाद ऑब्जेक्शन रेज करने का भी ऑप्शन आ गया है। ऑब्जेक्शन कैसे रेज करना है उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दिया गया है। ऑब्जेक्शन रेज करने के लिए आपके पास 15 दिसंबर तक का टाइम है और आप अपना आंसर की देख सकते हैं 12/12/2023, यानी कि आज के ही डेट से लेकर 15 दिसंबर 2023 तक 4 बजे तक आप अपना आंसर की देख सकते हैं। और ऑब्जेक्शन रेज करने के लिए, यानी कि अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो एक क्वेश्चन में ऑब्जेक्शन रेज करने के लिए आपको पाँच रुपये यहाँ पर चार्ज करने, चार्ज जो आपका फीस रखा गया है वो पाँच रुपये रखा गया है। तो इस प्रकार से अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप ऑब्जेक्शन भी रेज कर सकते हैं। बाकी आंसर की इस प्रकार से आप देख सकते हैं। तो चलिए एक आंसर की ओपन करके आपको हम दिखा देते हैं। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं कि इसका रिटन टेस्ट का जो रिजल्ट है वो कब डिक्लेयर किया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं दिया गया है written test result will be declared after modification, यानी कि अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट है, ऑब्जेक्शन आप रेज करते हैं तो उसको मॉडिफिकेशन करने के बाद, यानी कि 15 दिसंबर के बाद कभी भी इसका जो है फाइनल रिजल्ट जो है जारी किया जा सकता है। तो यानी कि इसका रिजल्ट डेट जो है वो 15 दिसंबर के बाद ऑब्जेक्शन की में जो भी डाउट, मतलब जो भी क्वेश्चन कुछ इशू होगा उसमें उसको मॉडिफिकेशन करने के बाद 15 दिसंबर के बाद इसका फाइनल रिजल्ट भी जारी किया जाएगा। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से आपके सामने आंसर की ओपन हो जाएगा। ये मास्टर आंसर की है, आपने जिस भी क्वेश्चन का जो ऑप्शन दिया था उसको आपको याद रखना होगा। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है और राइट आंसर दिया गया है, आपने कौन सा ऑप्शन चूज किया था वो यहाँ पर नहीं दिया गया है। तो इस प्रकार से IREL की तरफ से आंसर की जारी किया गया है diploma trainee civil, mechanical, electrical और केमिकल के लिए। तो यही एक इन्फॉर्मेशन था आप लोगों के लिए IREL की तरफ से। आप लोग अपना आंसर की जरूर चेक करिए और कितना मार्क्स है कमेंट में जरूर बताएं। और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं TELEGRAM चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए।